हजरत सेयद बैंगलोरी मस्तान बाबा का 8 वा 3 दीवसिय उर्ष काकवाली रंग और कुल की फातिहा के बाद समापन हुआ महईशोर में हजरत सेयद बैंगलोरी बाबा मस्तान के मजार पर कवाली का आरिजन किया गया जिसमें चांड कादरी कवाल पार्टी दिली और गुलाम वारिस कवाल पार्टी देवा शरीव प्यूपी से तश्रीफ लाये दोनों आपने अपने अंदाज में सुफ़ियाना कलाम सुनाए चान कादरी ने दुलहा बने मेरे बेंगलोरी मस्तान रहमाद बर्सुर्ण महेश्वर में सुनकर सभी जुम उठे प्रोग्राम दस बजे शुरू किया गया सभी वरिष्ट जनों को साफ़ा बांध पुश्वमाला पहना कर इस्तक्बाल किया गया एक लाग के करीब जाइरिन तस्रीफ लाए जाइरिनों का हुजुम ऐसे ही राद भर चलता रहा कवाली का प्रोग्राम सुबह पांच बजे तक चला दूसरे दिन मंगलवार रंग कुल की फातिया के बाद लंगरे गोसिया खिलाया गया प्रसासन द्वारा कड़ी सुरक्षा विवस्ता मुहिया कराई गई स्यद मंगलवरी मस्तान कलंदर एमतुल्ला अले का हमारे पीरो मुर्शीद का आठवा उर्स मुबारक है जित्ते भी यहां आने वालों का इस्तक्बाल है आठवा उर्स कल धूम धाम से 19 तारीक को संदर चातर हुआ आज कववाली की मेफिल सजी है यहां बहुत लोग आया है बहार से आया है सब चाहने वाले हैं उसके बाद कल लंगर भी है 21 तारीका कमेटी लंगर करती है कल लंगर है कल रंग है कल रंग के बाद कुल की फातिक बाद लंगर होगा यह बहुत उर्स मुबारक है यह उर्स इतना फेमस हो गया है सेयद बेंगलोरी मस्तान का निमतुला अलाई का कि बहार बहार से पब्लिक आ रही है आप खुद ही नजारा देख रहा हैं कि पेर रखने की जगे नहीं है यह हमारे मुर्शित पीरो मुर्शित का करम है यह फेज है जहां से आ रहा है सब फेज पाके जा रहा है जा नाम लिखने आप इकबाल शेक अध्यक शेक हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना खुले